नमस्कार दोस्तों, our family guru में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं राहु ग्रह के बारे में। बहुत सारे क्लाइंट लोग मेरे से पूछते हैं कि राहु ग्रह क्या है और राहु ग्रह किस तरह से अच्छा या बुरा प्रभाव देता है। तो आपको हम बताने वाले हैं कि राहु ग्रह अगर आपका कुंडली में अच्छा है तो बहुत ही अच्छा फल देंगे, और अगर राहु ग्रह अगर खराब है तो उसका क्या निवारण है जिससे आप राहु ग्रह का नेगेटिव प्रभाव से बच सके। जब भी राहु ग्रह अच्छा प्रभाव देता है तो व्यक्ति को सेलिब्रिटी बनाता है, व्यक्ति अपना फील्ड का सेलिब्रिटी बनता है, चाहे वो जिस भी फील्ड में हो, चाहे जो भी प्रोफेशन में हो, उस प्रोफेशन में वो बहुत ज़्यादा तरक्की करता है, नेम फेम प्राप्त करता है और सबसे ज़्यादा धन देने वाला ग्रह राहु ग्रह है। क्योंकि राहु शॉर्टकट ग्रह देता है, शॉर्टकट इनकम देता है, कम समय में बहुत ज़्यादा धन देता है, व्यक्ति को ज़्यादा संघर्ष करने नहीं देता है लाइफ में, और उनका हर एक काम अचानक होते रहता है। क्योंकि राहु जो जब भी देता है वो छप्पर फाड़ के देता है। आप तो सुने होंगे कि व्यक्ति कुछ समय में बहुत ज़्यादा धनवान बन गया और बहुत सारा व्यक्ति रातों रात लॉटरी निकल जाता है, या कोई ऐसा जो ज़मीन जो है वो रातों रात बिक जाता है और करोड़ों अरबों रुपए का उनको उसमें प्रॉफिट हो जाता है। तो बहुत सारा जो आप देखेंगे कि अचानक धन देने वाला जो ग्रह होता है वो राहु ही है, जो व्यक्ति के पास अचानक पैसा आता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि राहु ग्रह किस प्रकार आपको धन देगा, कुंडली में ऐसा क्या योग होना चाहिए जो कुंडली में राहु पॉजिटिव काम करे। चलिए आपको बताते हैं। ये आपका जन्म कुंडली है। आप अपना जन्म कुंडली को निकालिएगा और देखिएगा कि आपका कुंडली में राहु कहाँ बैठा हुआ है। ये पहला भाव है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। ये बारह हाउस होता है और राहु कहीं भी बैठ सकता है, चाहे इस हाउस में बैठे, इस हाउस में बैठे, यहाँ बैठे, यहाँ बैठे, कहीं भी किसी भी व्यक्ति का राहु बैठ सकता है। मान लीजिए कि हम राहु को धन हाउस में बैठा दिए, ठीक है, तो यहां पर मान लीजिए राहु बैठा हुआ है आपका कुंडली में, ठीक है, तो यहां से आप गिनिएगा कि पांचवा हाउस और नौवां हाउस में गुरु बैठा हो, एक दो तीन चार पांच, ये जो पांचवा हाउस हो गया यहां पर आपका गुरु होना चाहिए, एक दो तीन चार पांच। उसी प्रकार नौवां हाउस, तो गिनते हैं राहु से, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यहां पर गुरु होना चाहिए।
अगर राहु का पंचम हाउस में गुरु बैठा हो या फिर राहु का नवम हाउस में गुरु बैठा हुआ हो तो यहाँ पर राहु बहुत ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट देगा। ये राहु का, राहु के ऊपर गुरु का दृष्टि, गुरु का जो दृष्टि होता है वो पंचम और नवम होता है। गुरु का दृष्टि आपका राहु से नवम हो गया, एक दो तीन चार पांच, गुरु पंचम दृष्टि से राहु को देख रहा है। अगर यहाँ पर राहु को बैठा, गुरु को बिठाते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, मतलब गुरु जो है नवम दृष्टि से राहु को देख रहा है। तो ये राहु अमृत पिया हुआ राहु है और अमृत पिया हुआ राहु हमेशा व्यक्ति को राजयोग प्रदान करता है, छप्पर फाड़ के धन देता है और रातों रात व्यक्ति को सेलिब्रिटी बनाता है। चाहे आप किसी भी फील्ड में हो, चाहे वो आप फिल्मी दुनिया में हो, चाहे आप मेडिकल फील्ड में हो, चाहे आप इंजीनियरिंग लाइन में हो, चाहे प्रॉपर्टी लाइन में हो, किसी भी फील्ड में अगर हैं आप और राहु का पंचम नव पंचम हाउस में गुरु बैठा है या राहु से नवम हाउस में गुरु बैठा है तो हमेशा राहु यहाँ पर राजयोग प्रदान करेगा। तो आप सबसे पहले तो आप अपना कुंडली को चेक कीजिए ताकि आपका राहु अच्छा है या खराब है। अगर आपको कुंडली चेक नहीं करने आता है तो मेरे मोबाइल नंबर में अपना डेट ऑफ बर्थ भेजिएगा, तो आपको हम चेक करके बता देंगे कि आपका कुंडली में राहु पॉजिटिव है या नेगेटिव है, राजयोग बना के बैठा हुआ है या फिर आपका नेगेटिव प्रभाव दे रहा है, तो इसका उपाय भी हम बता देंगे। धन्यवाद।